हेलो दोस्तों, मैं हूं संतोष निगम, मैं आपका स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है Back Bencherss Of Stocks. चलिए गाइस शुरू करेंगे आज के वीडियो को। जो भी लेवल्स हम लोगों ने कल डिस्कस किए थे nifty और bank nifty के, उसके analysis के साथ में डिस्कस करेंगे bank nifty के analysis के साथ में। सो गाइस स्पॉट पे कल मैंने कल के थंबनेल में ही आप लोग को 36,000 का जो टारगेट है वो दे दिया था। एग्जैक्टली हम लोग को एक गैप अप ओपनिंग मिला था 36,100 का जो लेवल हम लोगों ने डिस्कस किया था फ्यूचर के चार्ट पे, इसी लेवल को टारगेट कंप्लीट करने के बाद में डाउन साइड में ये मार्केट में मोमेंटम जो है वो हम लोग को मिला था और काइंड ऑफ साइडवेज मोमेंटम मिला था। हालांकि कल मुझे इतना बड़ा गैप अप ओपनिंग का एक्सपेक्टेशन नहीं था, मेरे एक्सपेक्टेशन के हिसाब से फ्लैट या फिर फ्लैट टू पॉजिटिव ओपनिंग आज मुझे एक्सपेक्टेड था और 36,400 का लेवल जो है वो एक्सपेक्टेड था। लेकिन चलिए कोई बात नहीं, हमारे Prediction के हिसाब से जो हम लोगों ने 36,000 का इंपॉर्टेंट लेवल डिस्कस किया था, इसी लेवल पे जाकर के आज के दिन में इसने रेजिस्टेंस फेस किया है। अगर हम लोग nifty के बारे में बात करेंगे तो nifty में भी मैंने कल आप लोग को 16,600 का जो टारगेट दिया था वो मिल गया है। एक गैप अप ओपनिंग मिली थी, गैप अप ओपनिंग के बाद में ही मार्केट में एक अपसाइड का रैली कंटिन्यू था। प्राइम ग्रुप में भी मैंने सी की कॉल इस breakout के बेसिस पे बाई करवाई थी, जिसमें हम लोग को काफ़ी अच्छा प्रॉफिट जो है वो देखने को मिला था। और अगर आप लोग मेरे प्राइम ग्रुप के रिसर्च के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पे मेरा प्राइम ग्रुप का रिसर्च जो है वो मैंने दे करके रखा हुआ है, सारे stocks है, इसका टाइमिंग यहाँ पे दे करके रखा हुआ है। चार्ट पे जाकर के आप लोग सारी चीज़ों को आराम आराम से चेक कर लीजिएगा कि कैसे प्रो ट्रेडर्स प्राइस एक्शन के बेसिस पे भी पैसा कमाते हैं। ज़रूरत नहीं कि आप लोग के पास में बहुत अच्छे स्क्रीनर्स हो, ज़रूरत नहीं है आपके पास में कि कई सारी डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें analysis के लिए आप लोग यूज़ करते रहो, कोई प्रॉब्लम नहीं है अगर आप लोग बहुत सिंपल से प्राइस एक्शन के बेसिस पे भी ट्रेड करना जानते हैं। चलिए जो भी तीन BREAKOUT STOCKS मैंने आप लोग के साथ में डिस्कस किए थे उसके analysis कर लेंगे कि क्या उसकी परफॉर्मेंस आज के दिन में रही थी। अब अगर मैं रिलायंस के बारे में बात करूँ तो 3.48% का आज हम लोग को इसने मूव दिया है, जो कि गैप अप ओपनिंग के बाद में हम लोग को मिला था। और प्राइस एक्शन के सेटअप पे अगर हम लोग इसे 5 मिनट टाइम फ्रेम के ऊपर भी बाई कर सकते थे तो सी में काफ़ी शानदार प्रॉफिट हम लोग को यहाँ पे बना है। जो सेकंड कॉल हम लोगों ने कल के दिन में डिस्कस किया था वो था गोदरेज प्रॉपर्टीज़ का। एक गैप अप ओपनिंग हम लोग को मिला था एंड then upside का रैली हम लोग को मिला, काफ़ी शानदार प्रॉफिट हम लोग को सी में देखने को मिला था इसका। और दीपक नाइट्रेट में 4.74% का, अगर आप लोग सारे stocks को देखेंगे गाइस ऑलमोस्ट 4% का हम लोग को गेन मिला है आज सिर्फ एक डे में। इसीलिए स्टॉक सिलेक्शन ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। जो भी डेली बेसिस पे stocks आप लोग के साथ में शेयर करता हूँ मैं, आप लोग को हमेशा मैं यहाँ पे नोटिस करवाता हूँ कि इसमें वॉल्यूम गेन हो रहा है, वॉल्यूम गेन हो रहा है। तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंस होता है वॉल्यूम का किसी भी स्टॉक में, क्योंकि कई सारे स्टॉक्स अगर आप लोग पर्टिकुलर फ्यूचर एंड ऑप्शंस की बात करें तो 148 स्टॉक्स है। अब सारे 148 स्टॉक्स पे तो हम लोग ट्रेड नहीं कर सकते, उसमें से दो या तीन को हम लोग को सिलेक्ट करना पड़ता है। तो मैं जो भी बेस्ट टू बेस्ट स्टॉक्स यहाँ पे सेलेक्ट करता हूँ वो सारे के सारे स्टॉक्स जो मैं सेलेक्ट करता हूँ ये वॉल्यूम बेस्ड स्टॉक्स होता है, ये बेनिफिट होता है हम लोग को। दीपक नाइट्रेट की भी सी में काफ़ी शानदार प्रॉफिट हम लोग को यहाँ पे देखने को मिला है। यानी कि गाइस 123 एपिसोड्स तक जो भी एक्यूरेसी मैं क्लेम करता हूँ 99% की वो बरकरार है। कोशिश रहेगी इसे 365 एपिसोड्स तक बरकरार रख सकूँ। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिए, क्योंकि शायद ही कोई ऐसी यूट्यूब चैनल रहेगी जो आप लोग को इस टाइप की एक्यूरेसी देती हो। अगर आप लोग मुझे टेलीग्राम पे फॉलो नहीं कर रहे तो लाइव मार्केट अपडेट्स के लिए आप लोग टेलीग्राम पे मुझे फॉलो कर सकते हैं। लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे करके रखा हुआ है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, अगर आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक और कमेंट नहीं किया तो ज़रूर कर दीजिए। बात करेंगे कल के दिन की पहली ब्रेकआउट स्टॉक के बारे में, वो रहेगी एसीसी की 2212 के ऊपर, जो कि यहाँ से ब्लू ट्रेंड रेजिस्टेंस भी है, इसके ऊपर ये बुलिश हो जाएगा। 21, 37, 54 अपसाइड के लेवल्स रहेंगे, 2197 हम लोग का स्टॉप लॉस। इन केस अगर इसमें बाइंग नहीं आता है हम लोगों को तो यहाँ इस ट्रेंड लाइन को रिजेक्शन लेने के बाद में 2197 के नीचे ये बियरिश हो जाएगा। 88, 75, 57 डाउन साइड के लेवल्स रहेंगे, 2212 स्टॉप लॉस रहेगा। मेरे लेवल्स के साथ में जब भी आप लोग ट्रेडिंग कर रहे हैं तो आप लोग को एक चीज़ पे ध्यान रखना होगा, कोई भी फाइव मिनट टाइम फ्रेम की कैंडल हमारे लेवल के ऊपर क्लोज होनी चाहिए। जब अगली कैंडल इसका हाई ब्रेक करेगी तो मैनुअली हम लोग अपने ऑर्डर को ट्रिगर करेंगे। और अगर इन केस हम लोग इस लेवल को अपने स्टॉप लॉस के तौर पे यूज़ कर रहे हैं तो कोई भी फाइव मिनट टाइम फ्रेम की कैंडल हमारे लेवल के नीचे क्लोज होनी चाहिए। अगली कैंडल जब इसका लो ब्रेक करेगी तो मैनुअली हम लोग अपने ऑर्डर को ट्रिगर करेंगे। साथ में गाइस जो भी स्टॉक्स डेली बेसिस पे आप लोग के साथ में मैं डिस्कस करता हूँ, यहाँ पे सारे के सारे फ्यूचर एंड ऑप्शन में लिस्टेड है, यानी कि आप लोग इसके फ्यूचर पे या फिर इसके ऑप्शन को भी अपने रडार पे रख सकते हैं। अगर आप लोग ऑप्शन को सिलेक्ट कर रहे हो तो एक चीज़ पे आप लोग को ध्यान देना होगा, जो भी स्ट्राइक प्राइस आप लोग सेलेक्ट करोगे या वो या तो इन द मनी होना चाहिए या तो एट द मनी होना चाहिए, क्योंकि आउट द मनी पे ट्रेड करने की सेटअप्स और लॉजिक जो होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट होते हैं। ब्रिटानिया हम लोग की कल के दिन की सेकंड ब्रेकआउट स्टॉक रहेगी, 3584 के ऊपर बुलिश है, 94, 14 और 33 अपसाइड के लेवल से 3570 हम लोग का स्टॉप लॉस होने वाला है। इन केस अगर इसमें बाइंग नहीं आता है और ये डाउन साइड में चला जाता है, अगर इसके वॉल्यूम के बारे में बात करूँ तो बहुत शानदार वॉल्यूम इसमें end of the day enter हो चुका है, लेकिन उस टाइप का मोमेंटम इस स्टॉक ने अभी तक नहीं दिया। 3570 के नीचे ब्रिटानिया बियरिश रहेगा, 60, 42 और 28 डाउन साइड के लेवल रहेंगे, 3584 हम लोग का स्टॉप लॉस रहेगा। बात करें कल के दिन की तीसरी ब्रेकआउट स्टॉक के बारे में, वो रहेगी इंडिगो की। इंडिगो में काफ़ी शानदार सपोर्ट और रेजिस्टेंस हम लोग को देखने को मिल रहा है और वॉल्यूम में भी काफ़ी अच्छा कर्व हम लोग को देखने को मिल रहा है, यानी कि इधर किसी भी साइड में जो हम लोग को ब्रेकआउट मिलेगा उस साइड में हम लोग को बहुत शानदार रैली देखने को मिल जाएगी।
1815 के ऊपर इंडिगो बुलिश है, 21, 28 और 40 अपसाइड के लेवल से 1800 स्टॉप लॉस रहेगा। इन केस अगर ये डाउन साइड में breakout देने में कामयाब हो जाता है तो 1800 के नीचे बियरिश है, 1795, 87 और 74 हम लोग के डाउन साइड के लेवल्स होंगे। बात करेंगे nifty और bank nifty के मेरे prediction के बारे में और मैजिकल लेवल्स के बारे में। सो, पहली चीज़ तो गाइस देख लीजिए, यहाँ पे हम लोगों को डेली टाइम फ्रेम पे, हालांकि जो हम लोगों का स्मॉलर टाइम फ्रेम से इसमें मार्केट कंप्लीटली साइडवेज था, क्योंकि पहले गैप अप ओपनिंग के बाद में दो तीन कैंडल्स में ही मार्केट जो है वो मूव ऑन कर गया था। सो हम लोगों को यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जो है nifty के लिए है। अब कल ये डिपेंड करेगा कि मार्केट हम लोग को ओपनिंग कहाँ पे देगा। कई दिनों पहले मैंने आप लोगों को bank nifty में सिमिलर पैटर्न जो है वो दिखा दिया था और bank nifty ने breakout देने के बाद में रीटेस्ट करके हम लोग को एक अपसाइड का मूव दिया था। सिमिलर पैटर्न हम लोग को nifty में देखने को मिल रहा है। यहाँ पर रेजिस्टेंस फेस करेगा, अगर यहाँ से रिवर्सल हम लोग को मिल जाता है तो डाउनफॉल में आ जाएगा मार्केट, लेकिन हाँ अगर यहाँ से हम लोग को एक breakout मिल जाता है तो हम लोग को 17,400 का लेवल जो है 17,400 500 का लेवल आने वाले दो से चार दिनों में डेफिनेटली nifty के फ्यूचर पे देखने को मिल जाएगा। तो जैसे कि आप लोग जानते हैं कि हम लोग इंट्राडे ट्रेडर्स हैं, सो इंट्राडे के बेसिस पे मैंने कुछ लेवल्स आप लोगों के लिए ड्रॉ करके रखे हुए हैं। 16,670 के ऊपर nifty के फ्यूचर बुलिश है, 716, 760, 802 और 870 हम लोग के अपसाइड के लेवल्स रहेंगे। इनकेस अगर बाइंग नहीं आता है तो 16,600 के नीचे nifty का फ्यूचर वीक है। 566, 531, 490 और 432 हम लोग के डाउन साइड के लेवल्स। बात करेंगे bank nifty के मैजिकल लेवल्स के बारे में, उससे पहले डेली टाइम फ्रेम पे जाकर के एक बार bank nifty के फ्यूचर को भी हम लोग चेक कर लें। तो हम लोग को कंप्लीट बुलिश क्लोजिंग आज के दिन में मिली है nifty पे, लेकिन इंडिसीजन कैंडल हम लोगों को सेम यहाँ पे जो मिली थी उसी टाइप की कैंडल हम लोग को यहाँ पे मिली। तो कल एक रिट्रेसमेंट का पॉसिबिलिटी यहाँ पे बन रहा है, जो कि यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट इस कैंडल ने breakout के बाद में रिटेस्ट किया है, जो कल के वीडियो में हम लोगों ने डिस्कस किया था। सो एक रिटेस्ट के बाद में हम लोग को एक अपसाइड का मूव जो है वो देखने को मिलेगा। डिपेंड करेगा कल मार्केट ओपनिंग हम लोग को कहाँ पे दे देता है। अगर कल सेम डे में आज की कैंडल का अगर हाई चला जाता है तो हम लोग को अपसाइड में काफ़ी शानदार रैली देखने को मिलेगी, और अगर लो चला जाता है तो पीई में भी काफ़ी शानदार एंट्री हम लोग को देखने को मिलेगी। इसके बीच में हम लोग स्कैल्प ट्रेड्स को इनिशिएट कर सकते हैं। इंट्राडे के लिए आप लोग के लिए लेवल 36,000 का इंपॉर्टेंट है, जो कि bank nifty के फ्यूचर के चार्ट पे है। 102, 213, 324, 471 हम लोगों के अपसाइड के लेवल्स रहेंगे। इन केस अगर इसमें बाइंग नहीं आता है अपसाइड में तो 35,900 जिस लेवल पे इसने कंसोलिडेट भी करके रखा हुआ है, इसके नीचे ये वीक है। 804, 698, 584 और 441 हम लोग के डाउन साइड के प्री प्रेडिक्टेड लेवल्स होने। तो गाइज मैंने आप लोग के साथ में अपना बेहतरीन analysis शेयर किया हुआ है, जो कि nifty और bank nifty का है। साथ ही मैंने आप लोगों को जो मेरे मैजिकल लेवल्स है वो भी शेयर किए हैं। हम लोगों ने डिस्कस की है कल के दिन के तीन बेहतरीन BREAKOUT STOCKS, उनके टारगेट, एंट्री, लॉजिक्स के साथ में। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिए। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने अपना telegram का लिंक दिया हुआ, आप लोग मुझे telegram पे फॉलो कर सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, अगर वीडियो को लाइक और कमेंट अभी तक नहीं किया है तो ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you so much.